अपने किस्मात सब उपर से लिखवा कराते हैं इस जिंदगी में क्या कुछ हमारे साथ होने वाला है ये पहले से ही तै कर दिया जाता है लेकिन सच ये भी है कि समय के साथ साथ हमारे हाथों की रेखाएं बदलती रहती है और इस बात के सुपता तो हम सभी को हमेशा रहती है कि हमारे जिंदगी में हम कितनी धन दौलत कमाएंगे आपको बता दे कि हस्त रेखा के अनुसार, जोतिश के अनुसार हमारी हतेली में कई ऐसी रेखाएं होती हैं जिन में से एक धन की भी रेखा होती हैं आपको बता दे कि हमारी हतेली में सभी रेखा एक समान नहीं होती ये रेखाएं हमारे कर्मों के आधार पर बदलती ही रहती है हतेली में धन रेखा होना कोई आम बात नहीं है आपको बता दें कि कई लोगों की हतेली में धन रेखा दिखाई ही नहीं देती लेकिन इसका मतलब बिलकुल भी ये नहीं है कि उनके भाग्या में धन ही नहीं है या फिर धन प्रापती के और भी कई कारक होते हैं और उनके भाग्या में वो शामल होते हैं जैसे कि जीवन रेखा का सही गोलाई में होना, मस्तश्क रेखा का दो भागों में बटना और हतेली पर त्रिकोण का चन बना होना इसके अलावा और भी कई ऐसी रेखाएं होती हैं जो विक्ति के जीवन में धन के आगमन की ओर इशारा करती हैं लेकिन आज खासता और पर एक नजर डालते हैं हतेली पर बनी धन रेखा के उपर आपको बता दे हतेली में धन रेखा कनिष्ट का उंगली यानि की सबसे चोटी वाली उंगली के ठीक नीचे खड़ी एक रेखा होती है अगर ये रेखा गहरी और स्पष्ट तरीके से दिखाई दे तो इसे बड़ा ही शुब माना जाता है हस्त रेखा जोतिश के अनुसार ऐसे लोगों के पास पैसा बहुत सारा होता है और पैसा कमाने के मामले में ये लोग बहुत जादा स्मार्ट भी होते हैं और भविश्य में काफी अच्छा पैसा भी कमाते हैं यही नहीं बलकि ऐसे लोगों को आगे बढ़ने के ले कई लोगों की भी मदद मिलती है तो वहीं अगर धन रेखा लहरदार होती है यानि की धन रेखा स्पष्ट और सीधी ना होकर टेड़ी मेड़ी हो तो हस्तरेखा जो तुश के अनुसार ऐसे लोगों के पास धन तो जरूर होता है लेकिन धन स्थर नहीं रहे पाता यह खुले हाथों से खर्चा करने वाले लोग होते हैं आपको बता दे कि जिन लोगों की हंथेली में ऐसे योग बनते हैं उन्हें मेहनत करने के बाद धी धन की प्रापती नहीं हो पाती है और इनके पास धन तो होता है लेकिन ये अपना धन विफजूल के खर्चों में जादा व्यर्थ कर देते हैं आपको बता दे कि ऐसा माना जाता है कि जिस व्यक्ति के हाथों में गहरी धन रेखा होती है वो अपने जीवन में काफी जादा यश और कीर्थी की भी प्रापती करता है नेक्स्ट नाइन स्प्रिच्छोल से आर्थिक रिपोर्ट